जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, उम्मीद है कि आप बेहतर होंगे, अच्छे, स्वस्थ, मस्त, जबरदस्त, जिंदाबाद होंगे। तो क्या हालचाल है आप लोग? एकदम पूरी तरह से बिंदास हैं, मस्त हैं। तो भैया 24 सितंबर को एग्जाम होने वाला है और एक ऐतिहासिक दिन बनेगा अगर आपकी तैयारी पूरी तरह से मुकम्मल हो गई। ये मायने नहीं रखता है कि अभी तक आपने कैसे पढ़ा, क्या पढ़ा। अगर इतनी मेहनत को अगर समेटना आपको नहीं आता है, इतनी मेहनत को कंक्लूड करना नहीं आता है और अब जाकर अगर आप प्रैक्टिस सेट नहीं लगा रहे हैं तो बिल्कुल ये सारी मेहनत आपकी जाया हो जाएगी, व्यर्थ हो जाएगी। तो आप जानते हैं कि bihar police constable के लिए आज मैं रैंकर्स टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट जो है, आप जानते हैं कि जो MD Classes ने आपके लिए 15 टेस्ट सीरीज लाया हुआ है, उसमें से 3 टेस्ट सीरीज सबके लिए फ्री है। उसी में से मैं पहले टेस्ट सीरीज के साइंस का रिवीजन का है, साइंस का एक्सप्लेनेशन करने आया हूं यहाँ पे। और बिल्कुल इसको आप जाके MD Classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, ऑफिशियल एप्लीकेशन पर जाकर रजिस्टर कीजिए। पेड टेस्ट सीरीज में जाइएगा, जैसे आप रजिस्टर करेंगे पेड टेस्ट सीरीज में जाएंगे और यहां पर जाकर ये मात्र एक सौ उनचास रुपए में आप ले सकते हैं। अभी ये 3 टेस्ट सीरीज ये आपके लिए पूरी तरह से एंजॉय कर सकते हैं, देख सकते हैं इसका लेवल क्या है, इसकी चीजें क्या है, ठीक ना। तो लेकर चलते हैं दोस्तों आज आपको इसी के पहले क्वेश्चन, पहले सेट के तरफ। बिल्कुल, तो आज इसकी क्लास की शुरुआत हम कर रहे हैं क्योंकि विशाल सर थोड़े बीमार हैं और बिल्कुल बुखार से जूझ रहे हैं, वायरल है। तो चलिए लेकर चलते हैं। तो इजाजत होगा आपका और पूरी तरह से आप लोग एकदम अपनी मोहब्बत बरसाते रहिए और देखते हैं कि रैंकर्स टेस्ट सीरीज का पहला क्वेश्चन कैसा है और आपके लिए कैसा आपका जलवा है। तो इस सवाल का जवाब क्या देंगे मेरे भाई? एक बार सवाल है कि मिट्टी के तेल का निरपेक्ष अपवर्तनांक कितना होता है। दोस्तों इस सवाल का जवाब दीजिए, तब तक एक बार कमेंट सेक्शन में बाढ़ आ जानी चाहिए सभी को। तो सभी दोस्तों को एक बार प्यारा सा जय हिंद है। और बिल्कुल वर्दी के दीवानों को मिट्टी, आप जानते हैं ना, जब मिट्टी का रंग होता है वर्दी का, तो वर्दी और मिट्टी का रंग एक जैसा है। तो जो वर्दी से प्यार करता है वो इस देश की मिट्टी से प्यार करता है। और बिल्कुल तो इसका सही जवाब क्या होगा? 1.46, 1.31, 1.47 या 1.44। तो क्या सही जवाब होगा? बहुत सारे दोस्तों ने अलग-अलग जवाब दिए हैं, यानी इस तरह का सवाल अगर आता है तो बिल्कुल आपके लिए एक कठिन कार्य होगा। वैसे मैं बता दूं कि अपवर्तनांक का मात्रक नहीं होता। अपवर्तनांक जो होता है मात्रक विहीन भौतिक राशि है, मात्रक विहीन भौतिक राशि है। और दोस्त एक बात याद रखिएगा, बिहार को मात्रक विहीन भौतिक राशि पूछने का बहुत चस्का है, तो अपवर्तनांक के अलावा रेखीय आवर्धन भी है मेरे दोस्त। अच्छा, केवल रेखीय आवर्धन ही नहीं है, इसके अलावा विकृति भी है, और केवल विकृति ही नहीं है तो इसके अलावा एक और है जिसको हम बोलते हैं, आप जानते हैं सापेक्षिक घनत्व बोलते हैं। तो इन तीनों के कोई मात्रक नहीं होती, कोई बीमा नहीं होती, याद रखिएगा। लेकिन साथ में यहां पर जवाब 1.44, और याद रखिएगा कि रैंकर्स टेस्ट सीरीज पूरी तरह से एक एक क्वेश्चन का धागा जरूर खोलता है कि कैसे क्वेश्चन तोड़े जाते हैं। तो दोस्त याद रखना है क्या है कि जो अपवर्तनांक होता है ना, वो वेग का व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी जितना अपवर्तनांक बढ़ेगा उतना ही वेग घटेगा। याद रखना है आपको n equal to यानी n1 upon N2 बराबर v2 upon v1 लिखते हैं या लैम्डा टू अपान लैम्डा वन लिखते हैं। इस बात को पूरी तरह से याद रखिएगा, क्लियर है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, सुने रहिए, अपवर्तनांक से बने हुए सवालों को याद रखिएगा। अपवर्तनांक बराबर वन अपान साइन सी, और ये सी जो होता है क्रांति कोण होता है। एक क्वेश्चन के साथ आने वाले सारे बिहार के क्वेश्चन को मैं लेकर आया हूं। क्रांति कोण की अगर हम बात करें तो क्रांति कोण आप जानते हैं कांच के लिए अलग होता है, जल के लिए अलग होता है और हीरा के लिए अलग होता है। तो आपको पता होगा हीरा के लिए जो क्रांति कोण होता है वो 24 होता है, और आपको यह भी पता होगा कांच के लिए 42 होता है। तो कांच के लिए क्रांति कोण का मान 42 डिग्री होता है और हीरा के लिए क्रांति कोण का मान होता है 24 डिग्री। लेकिन साथ में अगर जल के लिए बोल दें तो 48 डिग्री के करीब होता है। यही हमको याद रहता नहीं है, भूल जाता है, आप लोग इसको याद रखिएगा, 48 डिग्री के लगभग में होता है जल वाला। क्लियर। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन को पढ़ने के बाद बिल्कुल थोड़ा अभी इस क्वेश्चन को पढ़ के तोड़िए तो हाइड्रोकार्बन <laughs> ईंधन जलाते समय यदि हम अत्यधिक काले धुएं के साथ पीली लपट देखें तो इसका अर्थ क्या है? चारों ऑप्शन में से एक सही जवाब है मेरे दोस्त, मेरे प्यारे, बिल्कुल मिट्टी के राज दुलारे जो है मेरे दोस्त, इसका सही जवाब आपको चुनना है मेरे भाई। क्या होगा इसका सही जवाब? बिल्कुल एक बात मैं बता दूं, मैं आपको एक और अच्छी चीज बताता हूं इस क्वेश्चन के साथ, बहुत प्यारा सा जवाब यह भी है। देखिएगा यहां पर एक बात आपको ध्यान पे रखना है, सुनिएगा। आप हाइड्रोकार्बन की मैं बात करूं ना तो हाइड्रोजन और कार्बन के मिक्सचर होते हैं, इसमें एल्केन जो होता है वो संतृप्त होता है। सुनिएगा, सारे क्वेश्चन को ध्यान से देखते रहिए। एल्कीन और एल्काइन जो होते हैं असंतृप्त होते हैं। एल्कीन और एल्काइन कैसे होते हैं मेरे भाई? असंतृप्त, यानी इनमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड पाए जाते हैं, असंतृप्त होते हैं, ये संतृप्त होता है। क्लियर है? एल्केन और ये दोनों कैसे होते हैं? असंतृप्त होते हैं। यहां पर क्वेश्चन पूछा हुआ है कि पीली लपट देखें तो आप जानते होंगे कि जब भी हम कहीं पर अगर हम देखते हैं लपट को, माने कोई कैंडल अगर जल रहा हो तो सबसे किनारे जो होती है आप जानते हैं ब्लू लपट पाई जाती है। तो सबसे किनारे कैसी लपट पाई जाती है मेरे भाई? ब्लू लपट पाई जाती है। और ब्लू के बाद आप जानते हैं थोड़े ऑरेंज कलर की लपट पाई जाती है, यहां पर दिया नहीं है, ऑरेंज कलर, हाँ थोड़ा ऐसा कलर हम बना देते हैं। और इसी के बाद आप जानते हैं पीली कलर की लपट आपको दिखाई देती है, पीली कलर की लपट आपको बीच में दिखाई देती है, पीली। अरे भाई आइए यहां पर देखिएगा, बिल्कुल ये येलो कलर है और इसी येलो कलर के बीच में आपके पास यहां ब्लैक कलर होता है। तो भैया भैया ये कैंडल है, कैंडल इसको मानिएगा। तो सबसे किनारे एक बात याद रखिएगा, जो सबसे किनारे पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, यहां पर पूर्ण दहन होता है और सबसे ज्यादा तापमान किनारे का होता है और यहां पर कम तापमान होता है। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का जो तापमान होता है किनारे के तुलना में कम तापमान होता है, यहां पर मॉडरेट तापमान होता है। तो इसमें जो है ना तापमान, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के कारण यहां का तापमान जो होता है थोड़ा कम होता है, लेकिन जो बीच में ब्लैक होता है ना, यहां पर दहन की कोई प्रक्रिया नहीं होती है। अगला सवाल आपसे पूछा है, एथेनॉल एक समावयवी है। यह क्वेश्चन को देखकर लगता है कि bihar police constable के पिछले तीन साल के तीन बार के जो पेपर है उसमें एक एक क्वेश्चन आपको समावयता का मिलता है। तो ये लगता है कि इस रैंकर्स टेस्ट सीरीज के अंदर क्वेश्चन जो बनाए गए हैं वो पीछे के पेपर को भी मानक रख के बनाए गए हैं। तो समावयता का मतलब क्या होता है मेरे दोस्त, आइए देखते हैं। तो समावयता का मतलब होता है आइसोमरिज्म। जिस बच्चे को यह क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है पहले क्वेश्चन समझा दूं। समावयता का मतलब क्या होता है मेरे दोस्त, आइसोमरिज्म। इसका मतलब जो होता है, देखिएगा, आइसोमरिज्म का मतलब होता है जिसका संरचना सूत्र जो होता है, हाँ, अगर किसी का संरचना सूत्र समान, देखिएगा सूत्र समान हो, अगर किसी का सूत्र अणुसूत्र समान हो और संरचना अलग अलग हो ना, संरचना अलग अलग हो, उसी को समावयता कहते हैं। माने जैसे एक ही फार्मूला है, कार्बन की संख्या, हाइड्रोजन की संख्या, ऑक्सीजन की संख्या, दो क्रिया, दो अलग अलग कम, अलग अलग यौगिकों में सेम है लेकिन संरचना अलग अलग है। जैसे देखिए ये क्वेश्चन पूछा है, ये इथेनॉल का फार्मूला है और ये देखिए जितने कार्बन इसमें है उतने ही कार्बन इसमें है। देख लीजिए इसमें कितने कार्बन देखने को मिले, दो, कितना हाइड्रोजन देखने को मिला, छह, और एक ऑक्सीजन देखने को मिला। इसमें भी दो कार्बन, छह हाइड्रोजन, एक ऑक्सीजन, यानी एल्कोहल जो है, इथेनॉल जो है, इथेनॉल जो है ईथर का, ईथर का क्या है, समावयी है। तो समावयवी का मतलब होता है डाई इथाइल, डाई मिथाइल ईथर, इसका नाम है डाई मिथाइल ईथर। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन bihar police constable ने पीछे के पेपरों में पूछा हुआ है। यह क्वेश्चन उसी को आधार बना के लाया गया है, याद रखिएगा di methyl ether is the right answer. आगे चले मेरे भाई, बहुत बढ़िया भैया कुंदन, अशोक जी, इंदु कुमारी। अगला सवाल देखिएगा, ये क्वेश्चन को पढ़ने के बाद यहां पर कूट दिया हुआ है और कूट के सवाल जब भी आते हैं ना तो इसको देखकर परेशान ना होइए, आपको ये देखना है चारों, यहां पर चारों देखिए। लेकिन एक बात यहां पर मैं बता दूं, ऑप्शन नंबर तीन तीन जगह पे रखा हुआ है।
ऑप्शन नंबर तीन जो है तीन जगह पे, पहले तीन ही को पढ़ लेते हैं। किसी भी यौगिक में परमाणुओं की सापेक्ष संख्या परिवर्तनीय है। ए भाई ए भाई, ए, ये सवाल पढ़ो ना, लाइन पढ़ो। क्या किसी यौगिक में परमाणुओं की संख्या परिवर्तनीय होती है क्या? यौगिक में तो परमाणुओं के अनुपात निश्चित होते हैं। आप कहेंगे जी सर जी, जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात दो संबंध एक है, कार्बन डाइऑक्साइड में एक संबंध दो है, ग्लूकोज में अनुपात कितना है बता दो, एक संबंध दो संबंध एक है। तो अगर कोई यौगिक है तो यौगिक में परमाणुओं का अनुपात निश्चित होगा, अगर निश्चित होगा तो तीसरा ऑप्शन गलत है, और तीसरा ऑप्शन गलत है तो केवल पहला ऑप्शन सही है। ये मेथड का नाम है एलिमिनेशन मेथड। प्रीति याद रखिएगा, अभी हिमांशु, मुस्कान, ऐसे क्वेश्चन को ढूंढेंगे। डायरेक्ट हमने एक क्वेश्चन को एलिमिनेट किया, मैंने पूरा पढ़ा भी नहीं। ये तरीका होता है क्वेश्चन को तोड़ने का। सभी तत्व छोटे छोटे कणों से बनते हैं, बिल्कुल सही। विभिन्न तत्वों देखो, अलग अलग तत्वों में परमाणुओं की संख्या अलग होगी, द्रव्यमान और रासायनिक गुण भी अलग होगा, तो ये बात सही है। यानी पहला और दूसरा ऑप्शन सही है। याद रखिएगा, इतिहास दोबारा, वक्त दोबारा नहीं आएगा और सही वक्त पर सही फैसला करना पड़ेगा। बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पूछा है आवर्त सारणी के मध्य। मैं कहता हूं साइंस में पीरियाडिक टेबल जरूर पढ़िएगा, पीरियाडिक टेबल के क्वेश्चन जरूर आते हैं। क्यों भाई? तो पीरियाडिक टेबल से क्वेश्चन जरूर आते हैं। पूछा है आवर्त सारणी के मध्य के तत्वों को क्या कहा जाता है? तो मेरे दोस्त इसका जवाब एक एक बच्चा छाप दे तो मजा आ जाए, क्या होगा, आधा इधर आधा इधर। याद रखिएगा पीरियाडिक टेबल की बात करें तो आधुनिक आवर्त सारणी को देने वाले थे मोजले, और मोजले के समय मोजले ने परमाणु क्रमांक पर आधारित आवर्त सारणी दी है। परमाणु क्रमांक पर आधारित यानी जेड पर आधारित दी है। मेरे भाई मेरे दोस्त याद रखना, आवर्त सारणी में ना बाएं और दाएं और बीच में तीन सवाल पूछता है, मध्य में। ए ध्यान दो, इधर देखना, इधर इधर इधर, ये देखिएगा, अगर लेफ्ट पूछेगा ना तो आवर्त सारणी के बाएं क्या होते हैं, तो आवर्त सारणी के बाएं धातु पाए जाते हैं, और आवर्त सारणी के दाएं राइट में क्या पाए जाते हैं, अधातु पाए जाते हैं। और आवर्त सारणी के मध्य में क्या पाए जाते हैं, तो संक्रमण तत्व पाए जाते हैं। तो कोई आपसे पूछे कि आवर्त सारणी के बाएं साइड में क्या होगा, तो धातु होगा, दाहिने साइड में क्या होगा, अधातु होगा, और बीच में क्या होगा, तो संक्रमण तत्व होगा। बीच में क्या पाया जाएगा, संक्रमण तत्व। तो पूछोगे कि सर जी संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, तो हाँ अपूर्ण, याद रखिएगा, अपूर्ण डी अपूर्ण डी कक्षक वाले तत्व। अपूर्ण डी कक्षक वाले तत्व क्या होते हैं? ये संक्रमण तत्व होते हैं। और ये संक्रमण तत्व के बारे में याद रखिएगा कि संक्रमण तत्व अपूर्ण डी कक्षक वाले होते हैं और ये इनका अपवाद पूछता है। अपवाद पूछेगा कौन से ऐसे तत्व हैं जो अपवाद हैं, तो Z N C D H G अपवाद है मेरे भाई। अच्छा, इसी में सिक्का धातु पाए जाते हैं। कोई ऐसा वीर बहादुर है, कोई ऐसा भैया माटी का लाल है जो सिक्का धातु का एग्जाम्पल बता देगा कि सिक्का धातु किसे कहते हैं? कौन ऐसा है जो बताए सिक्का धातु किसे कहते हैं, क्वाइन मेटल किसे कहते हैं? क्वाइन मेटल जो है भाई याद रखिए C U A G A U को कहते हैं। किसको कहते हैं? C U A G A U को। तांबा चांदी सोना C U A G A U है। और सुनिए, उपधातु पूछा जाए तो आवर्त सारणी में सात उपधातु हैं और सातों के सातों पी ब्लॉक में पाए जाते हैं। तेरहवें ग्रुप से शुरुआत होती है सिलिकॉन। हाँ बिल्कुल अजीब क्वेश्चन है सर, रजनी कह रही है पढ़ाई लिखाई चल रही हो तो अजीब क्वेश्चन कैसा, आवर्त सारणी के मध्य के तत्व तो अजीब सवाल हो गया। चलिए ये सवाल देखिए, ये फ्लेमिंग मैक्सवेल के नियम पे आधारित सवाल है। क्या ये सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए? मैंने आपको कितनी बार बताया है कि विद्युत मोटर में फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम और जनरेटर में फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। तो इस सवाल का जवाब बताओ, बायां या दायां या मैक्सवेल के कार्क स्क्रू का नियम क्या होगा? पूछा है कि भाई किसी चुंबकीय क्षेत्र में धारा प्रवाहित करने वाले चालक पर कार्य करने वाले बल की दिशा को दर्शाता है, कौन दर्शाता है मेरे भाई बता दीजिएगा। पूछ रहा है कौन सा नियम चुंबकीय क्षेत्र में धारा प्रवाहित करने वाले चालक पर, तो पहले से क्या आधारित है? पहले से चुंबकीय क्षेत्र है और चुंबकीय क्षेत्र में जब धारा प्रवाहित किए तब बल लगा। मेरा कहने का मतलब यहां पर विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा मिल रहा है और विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा अगर कहीं मिल रहा हो तो वह विद्युत मोटर होता है। और मैंने नॉर्मल क्लासेज में आपको चिल्ला चिल्ला के बताया है कि विद्युत मोटर में फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगता है। विद्युत मोटर में फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगता है। विद्युत मोटर में फ्लेमिंग के कैसे कैसा नियम लगता है? विद्युत मोटर में फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लगता है। इसका सही जवाब फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम होगा। और याद रखिएगा फ्लेमिंग के दाएं हाथ का जो नियम है, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का जो नियम है ये जनरेटर में लगता है। फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम किसमें लगता है? जनरेटर में लगता है, जनरेटर में लगता है, इसको याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देते हैं।
यहां पर पूछा गया है, अरे कुछ दिन पहले सवाल का लैंग्वेज बड़ा देख के घबराओ नहीं, मैं पढ़ रहा हूं, डरना नहीं। पूछा है एक अंतरिक्ष यान ईंधन के दहन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली बहुत तेज गति से बड़ी मात्रा में गैसों को बाहर निकालते हुए उड़ता है। इतने से क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगर किसी रॉकेट से बहुत ज्यादा मात्रा में ईंधन बाहर निकल रहा हो तो न्यूटन का कौन सा नियम लगेगा, पूछ रहा है। और अंतरिक्ष यान ऊर्ध्वाधर ऊपर ऊर्ध्वगामी दिशा में उड़ान भरता है, इस प्रक्रिया का वर्णन करने के लिए न्यूटन के गति के नियम कौन से नियम का, बिल्कुल भैया क्या होगा इसका सही जवाब सभी को बताना है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि न्यूटन का जो प्रथम नियम होता है वो जड़त्व का नियम है, जड़त्व का नियम है और द्रव्यमान ही जड़त्व की माप है। न्यूटन के पहले नियम को ही गैलीलियो का नियम कहते हैं और न्यूटन का पहला ही नियम बल की परिभाषा देता है। पूछेगा न्यूटन का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है, तो पहला नियम देता है। लेकिन अगर आपसे सवाल पूछ ले, याद रखिएगा, अगर आपसे सवाल पूछ ले कि न्यूटन बल की माप कौन बताएगा, तो भैया बल की माप बताने वाला सवाल कौन सा है, बल की माप दूसरा फार्मूला बताएगा, F बराबर एम ए। लेकिन इस सवाल का जवाब क्या होला होगा, तो भैया मेरे हीरो हीरा लाल, इस सवाल का जवाब है न्यूटन का तीसरा नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। क्या नियम है? क्रिया प्रतिक्रिया। तो कुछ आसान कुछ कठिन सवालों का मिश्रण। ये एक सवाल देखो, बड़ी प्यारा सा सवाल है, जवाब क्या होगा? हाँ, कर हर मैदान फतह, आप जानते हैं। चलो पूछा है दो किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु को, एक वस्तु है 20 मीटर पर सेकंड से ऊपर फेंका जा रहा है, पूछ रहा है दो सेकंड बाद इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, दो सेकंड बाद इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। तो पहले बताओ ना कि 20 मीटर पर सेकंड से फेंके जाने पर, आप अब एक बात बता, एक बात सुनो सुनो, अगर किसी गेंद को ऊपर फेंकोगे, ऊपर फेंकोगे तो कुछ दूर जाके रुक जाएगा ना, तो कितने समय बाद रुकेगा पहले ये निकाल लो। तो पहले अगर टी निकालना हो ना, कितने समय बाद रुकेगा, तो ऐसा फार्मूला इस्तेमाल कर लेना, यू अपान जी। यू दिया है 20, 20 बटा दस, जीरो से जीरो गया दो सेकंड बाद। तो जिस गेंद को 20 मीटर पर सेकंड से फेंकोगे दो सेकंड बाद रुक गया। अरे भैया जब गेंद रुक गया तो गतिज ऊर्जा क्या होगा? जीरो। जब गेंद रुक गया तो गतिज ऊर्जा क्या होगा पूछा है वेग के साथ दो सेकंड बाद इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, तो दो सेकंड बाद वेगे बचेगा नहीं, और जब दो सेकंड बाद वेग नहीं बचेगा तो गतिज ऊर्जा होगी शून्य। आप कहेंगे अरे गुरुजी तो सवाले फंसा दिया। अरे सुन लो बाबू, ए लाल ए लाल, देखो यहां पर गतिज ऊर्जा क्या होता है हो हाफ एम बी स्क्वायर। कहोगे गुरुजी वन बाई टू, मास कितना है दो किलो, वेलोसिटी कितनी है बीस गुणे बीस, दो से दो काट दो चार सौ जूल।
अब देखो 20 मीटर पर सेकंड से फेंकोगे तो 20 मीटर की ऊंचाई पर जाएगा। आप कहोगे गुरुजी आपको कैसे पता, तो फार्मूला दे रहा हूं, U square upon two G लगा देना, 20 गुणे 20 और नीचे देखो टू इंटू जी यानी 10, काट देना 20 मीटर आ जाएगा। तो यहां पर गतिज ऊर्जा जीरो होगी, लेकिन स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, तो वो 400 जूल हो जाएगी। मेरे दोस्त जब किसी गेंद को ऊपर फेंकते हैं ना, एक बात अपने दिमाग में बैठा लो कि जब किसी गेंद को ऊपर फेंकते हैं तो गतिज ऊर्जा जाकर ऊपर स्थितिज ऊर्जा में बदल जाती है। सारी की सारी गतिज ऊर्जा जाकर स्थितिज ऊर्जा में बदल जाती है। याद रख लेना इस बात को। 400 जूल यहां पर गतिज ऊर्जा होगी, लेकिन यहां पर गतिज ऊर्जा जीरो होगी। इस सवाल का यह जवाब था। क्लियर? एक सवाल पूछा है वो, भारी जल को भारी कहा जाता है, भारी जल को भारी कहा जाता है, आरोप लगाया है कि प्रत्यारोप लगाया है हो। अरे वाह, 230 लाइक के साथ आप लोग ने शुरुआत किया है। एक बार जो भी मेरे भाई लाइक नहीं किए हो, बिल्कुल दिल में अगर रहम हो तो एक बार एकदम पूरा एकदम इस रैंकर सीरीज के लिए बिल्कुल एक बार प्यार से लाइक कर दीजिएगा। पूछा है भारी जल का फार्मूला डी टू ओ होता है, और आप कहेंगे सर जी डी जानते हैं क्या होता है, ड्यूटीरियम होता है। ड्यूटीरियम, ड्यूटीरियम का मतलब वन एच टू ये होता है ड्यूटीरियम। तो ड्यूटीरियम का ऑक्साइड है, यानी भारी जल का जो द्रव्यमान होता है दो प्लस, देखिए दो के दो हैं प्लस सोलह, तो यहां पर बीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो ड्यूटीरियम ऑक्साइड क्या होता है, इसमें हाइड्रोजन का भारी आइसोटोप होता है। अरे भारी आइसोटोप को ही ड्यूटीरियम कहते हैं वो, और रेडियो एक्टिव आइसोटोप को क्या कहते हैं, थोड़ा कमेंट सेक्शन में बता दो, हम भी थोड़ा खुश हो जाएं। इतने दिन का पढ़ाया धन्य हो जाएंगे भाई। रेडियो एक्टिव आइसोटोप किसे कहते हैं? अरे भैया हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव आइसोटोप क्या होता है, हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव आइसोटोप क्या होता है, हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव आइसोटोप क्या होगा? तो कहेंगे गुरुजी हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव आइसोटोप ये है जिसका नाम है ट्राइटियम, जिसका नाम है ट्राइटियम, याद रहेगा। अब सुन लो, हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप, पहला आइसोटोप ये है, दूसरा ये है, अब तीसरा ये है, तीनों के नाम अलग अलग हैं। ड्यू, हाँ, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। अच्छा यहां पर देखिएगा न्यूट्रॉन की संख्या जीरो, यहां पर दो में से एक गया एक, और यहां तीन में से एक गया दो। तो याद रखिए ना, याद रखिए ना मेरे भाई कि जब न्यूट्रॉन निकाले तो जीरो, पूछेगा कौन सा तत्व जीरो न्यूट्रॉन, तो जीरो न्यूट्रॉन वाला जो तत्व होता है वो हाइड्रोजन होता है या वो प्रोटियम होता है। जीरो न्यूट्रॉन प्रोटियम होता है, वो नोट कर लिया जा।
एक सवाल और पूछा है, 120 ओम का समतुल्य प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए प्रतिरोधक 300, अच्छा समतुल्य प्रतिरोध का मतलब जान रहे हो, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा है, दिया है, कह रहा है कि 360 ओम के साथ समानांतर में कितना प्रतिरोध जोड़ दें। सर जी बीके, बीके सर कहा, बीके सर को फीवर है, 104 डिग्री के करीब बुखार है, सर सो रहे हैं, ठीक ना। तो एक बार सर के लिए आप लोग क्लैपिंग कर दीजिए, अगर क्लास वो देख रहे हो तो आपके क्लैपिंग से थोड़ी उनको एनर्जी मिले, आपके दुआओं से थोड़ा वो ठीक हो जाए और कल की क्लास वो बिल्कुल बेहतर तरीके से पूरी एनर्जी के साथ। तो क्लियर याद रखिएगा बिल्कुल। तो एक ऐसे, एक ऐसा व्यक्तित्व जो हमेशा आप लोगों को ऊर्जावान किया रहता है, एकदम जबरदस्त तरीके से आपके लिए लगे रहते हैं हर सुख और दुख में। तो चलिए भैया आज की क्लास में रहिए, R one into R two upon R one plus R two. मेरे भाई आर समतुल्य दिया है 120, यहां पे मेरे दोस्त 120 ले लिए, आर वन का मान क्या ले लिए, आर वन का मान एक सौ, आर वन का मान 360 ले लिए, are to का मान are to रहेगा और 360 प्लस are to. Question कर लीजिए ना मेरे भाई, 120 में 360 का गुणा कर जाहो का होई, आ 120 गुणे are to बराबर 360 are to हो गया कि ना। अब इन दोनों को क्या कर लेना है, घटा लेना है। तो यहां पर आ गया 360 में से 120 के बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, दो सौ हाँ चालीस are to आ जाएगा घट के, और यहां पर 120 गुणे 360, हम भी आलसी हैं गुणा कर नहीं पाए, बारह दूना चौबीस, दो से काटोगे अठारह, एक सौ अस्सी ओम आएगा। Are to का मान कितना आई हो, 180 ओम आएगा, और 180 ओम ऑप्शन नंबर वन। सुन लो, इस तरह के जो क्वेश्चन दिखा रहा हूं, कभी भी समानांतर प्रतिरोध आपको देगा ना तो एक बार बता दो, यहां पर 6 ओम है, यहां पर 3 ओम है, आर तुल्य कितना होगा बता दो, जल्दी जल्दी बताना मेरे भाई। यहां पर 12 ओम है, यहां पर 12 ओम है, यहां पर 4 ओम है, आर तुल्य कितना होगा बता दो, और बता दो इस वाले सवाल में भी आर इक्विवेलेंट कितना होगा। क्या करोगे, कैसे सवाल का जवाब दोगे? इस सवाल का जवाब क्या होगा मेरे भाई, ऊपर गुणा करना है, छह गुणे तीन बटा छह प्लस तीन, अट्ठारह बटा नौ हो गया दो। बोलो क्लियर है कि नहीं, इस सवाल का जवाब दो। ठीक है, कैसे करोगे भाई, ऊपर करना है गुणा, नीचे करना है जोड़, बारह चौको अड़तालीस बटा बारह चार सोलह, बोलो भैया राधे राधे तीन ओम। अरे हुआ कि नहीं हुआ हो, हाँ बिल्कुल बिल्कुल एकदम सर्कल फिट होके आएंगे और आपका एग्जाम बिल्कुल जबरदस्त एकदम गर्दा उड़ाएंगे। चलिए ये सवाल देखिएगा, यहां पर दिया हो 12 ओम और यहां दिया है 6 ओम, आर इक्विवेलेंट कितना होगा? ए, रा, ए राजा ऊपर गुणा कर दजा नीचे जोड़ दजा हो, बारह छके बहत्तर हो जाई और नीचे का होई हो अट्ठारह हो जाई, अट्ठारह चौको बहत्तर बोला जा चार ओम। भैया क्लियर एकदम। चल सवाल का जवाब दीजिएगा। इस सवाल का जवाब क्या होगा? कौन सा लेंस सामान्यतः उस पर गिरने वाले प्रकाश को अंदर की ओर मोड़ता है? भैया दो लेंस होते हैं और दोनों लेंस में कौन सा अंदर की ओर मोड़ता है का मतलब जानते हो? पूछता है कौन सा लेंस अभिसारी है। भैया अभिसारी का मतलब कन्वर्जिंग है। कौन सा लेंस ऐसा है जो अभिसारी है, जो प्रकाश की किरण को मोड़ देता है? और जो अभिसारी लेंस है ना उसका पावर होता है पॉजिटिव और वो लेंस होता है उत्तल। क्या लेंस होता है? उत्तल होता है। तो जब प्रकाश की किरणें इस पर आती है ना तो प्रकाश की किरणें मुड़ जाती हैं। कहोगे कौन सा लेंस ऐसा है जो प्रकाश की किरणों को मोड़ता है और कौन सा लेंस ऐसा है जो प्रकाश की किरणों को फैलाता है? तो अपसारी लेंस कौन होता है? अवतल लेंस होता है। और अभिसारी लेंस कौन होता है? उत्तल लेंस होता है। तो अंदर की ओर मोड़ता है उत्तल lens is the right answer. बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? क्या आंसर हुआ? उत्तल लेंस। तो एक सवाल का जवाब दोगे क्या? अगर कह दे कि अवतल लेंस, ऐसे सुनो, एक उत्तल लेंस है और एक अवतल लेंस है। अवतल लेंस की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर, उत्तल लेंस की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर। कह दे कि तुल्य बताओ, तुल्य फोकस दूरी क्या होगा? मेरे जवानों बता दो, है दम, बताओ क्या होगा तुल्य फोकस दूरी? रैंकर्स टेस्ट सीरीज का ये क्वेश्चन है, थोड़ा देखिएगा। One upon F equal to one upon F one plus one upon F two. मेरे भाई एफ वन का मान क्या है? तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी 10 है, प्लस की है, तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी 10 है और अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस बीस है। सॉल्व कर लोगे क्या? 10 दूना 20, 20 एकम 20, एक बटा बीस हो जाएगा, तो फोकस दूरी कितना हो जाएगा? 20 सेंटीमीटर। और पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव होगा। देखिए जिनको टेस्ट देना है, मैं फिर से बता रहा हूं, टेस्ट देने के लिए कुछ नहीं करना। bihar police constable में आप जाकर पेड टेस्ट सीरीज में जुड़ेंगे, दो तीन टेस्ट सीरीज आपको बिल्कुल आप जाकर डेमो टेस्ट सीरीज के तौर पे जाके दे सकते हैं। अदरवाइज 15 टेस्ट सीरीज की ये पूरी श्रृंखला आपको एक सौ उनचास रुपए में मिलने वाली है। MD Classes के ऑफिशियल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा, रजिस्टर कीजिएगा और बिल्कुल पेड टेस्ट सीरीज में जाइएगा। पेड टेस्ट सीरीज का अलग सेक्शन है।
इसके अलावा अगर आप फ्री टेस्ट सीरीज तो आप जानते हैं कि हर सैटरडे को आप देते हैं, लेकिन इसमें पूरी तरह से आपके एग्जाम से ओरिएंटेड चीजें हैं। एक सवाल ऐसा है कि जो एग्जाम कहते हैं ना, रामबाण सवाल जिससे क्वेश्चन बाव न जाए, चार ऑप्शन है, एक जवाब दीजिएगा। पूछा है क्या होगा, कौन सा रोग प्रोटीन की कमी के कारण होता है? प्रोटीन की कमी के कारण होने वाला कौन सा रोग है? तो यहां पर ध्यान देना है, कौन सा रोग है, तो यहां पर याद रखना है कप, प से होता है प्रोटीन और क से होता है क्वासरकोर। तो क्वासरकोर जो रोग होता है किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की कमी से। लेकिन जब आपसे पूछता है मैरेस्मस किससे होता है, तो आपको जो ट्रिक बताए थे वही याद रखिएगा। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ यानी मैरेस्मस जो होता है वो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की वजह से होता है। प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की वजह से, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की वजह से क्या होता है? तो मैरेस्मस होता है, याद रखिएगा। क्या होता है? मैरेस्मस, ठीक है। अच्छा, गठिया में जानते हैं यूरिक एसिड जाता है, इकट्ठा हो जाता है घुटने में, यानी साइनोबियल कैविटी में। साइनोबियल कैविटी में कौन सा ये इकट्ठा हो जाता है। और नाइट ब्लाइंडनेस की बात अगर करें, रतौंधी की बात अगर हम करें, तो सभी को पता है कि रतौंधी जो होती है विटामिन ए की कमी से होती है, विटामिन ए की कमी से होती है। और आप जानते हैं रतौंधी के लिए आपको पता होगा कि रेटिना में दो कोशिकाएं पाई जाती हैं। रेटिना में एक आपकी रॉड सेल पाई जाती है, यानी सलाका कोशिका पाई जाती है। तो जो सलाका कोशिका होती है इसी में जो रोडोप्सिन पिगमेंट होते हैं, रोडोप्सिन पिगमेंट का निर्माण यहां पर नहीं होता है। और यहां पर कोन सेल जो है, जो कलर विजन बनाता है कोन सेल, तो इसमें कलर विजन के लिए आपको पता होगा, हाँ, यहां पर ऑप्सिन पिगमेंट का निर्माण नहीं होता है। लेकिन रतौंधी में केवल ये वाला मामला है, रतौंधी का इससे मामला है, रतौंधी का मामला केवल इससे है। और इसमें श्वेत श्याम दृष्टि, श्वेत श्याम दृष्टि की दिक्कत है, ठीक ना। ब्लैक एंड व्हाइट जो आपकी दृष्टि है वो नहीं हो पाती है। एक सवाल बड़ी प्यारा सा है और ये सवाल आपको सेल बायोलॉजी का पहला चैप्टर का सवाल है। पूछा है कि जंतु कोशिका यानी पशु कोशिका पादप कोशिका से किस प्रकार अलग है, यानी निम्नलिखित में से कौन सी एक जंतु कोशिका की विशेषता है। तो जंतु कोशिका की विशेषता क्या होगी, एक बार लाइक एकदम धुआंधार तरीके से, जबरदस्त तरीके से, ठीक ना, एकदम पूरी तरीके से आप इसको उड़ा दीजिएगा। बताइए क्या होगा। तो आप जानते हैं जो पादप कोशिका होती है, पादप कोशिका होती है वो कैसी कोशिका होती है? तो पादप कोशिका की जो कोशिका भित्ति होती है किसकी बनी होती है? तो पादप कोशिका की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। तो पादप कोशिका की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। और पादप कोशिका में यह भी पता है आपको क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, और क्लोरोप्लास्ट के पास अपना डीएनए होता है, सर्कुलर डीएनए होता है, ध्यान रखिएगा क्लोरोप्लास्ट के पास। और पादप कोशिका के पास लार्ज वैक्यूल होता है। इसका मतलब हो गया कि ना कोशिका भित्ति होगी ना बड़ी रिक्तिका होगी, यानी ए और बी ऑप्शन आपके यहां पर भी दिख रहा है। तो एक ऑप्शन आपका सही क्या होगा? तारक केंद्र, यानी सेंट्रोसोम ये जंतु कोशिका में पाया जाता है। सेंट्रोसोम कहां पाया जाता है? जंतु कोशिका में, और ये सेल डिवीजन कराता है। ये क्या कराता है? Cell division. तो ये जंतु कोशिका में पाया जाता है और क्या कराता है? सेल डिवीजन कराता है। और एक सेल के बारे में आपको पता होगा जिसको बोलते हैं न्यूरॉन। न्यूरॉन आप कहते हैं कि सर जी सबसे लंबी कोशिका है। मैं आज ये बताने तो नहीं आया, लेकिन ये बताने जरूर आया हूं कि इकलौती ऐसी कोशिका है जिसमें कोशिका विभाजन नहीं होता। आप कहेंगे सर इस पे कोशिका विभाजन नहीं होता, भैया इसीलिए तो आप जानते हैं, इसीलिए तो ब्रेन के मरीज भारत में ज्यादा है या विश्व में ज्यादा है, क्योंकि कोशिका विभाजन नहीं होता, रिपेयर नहीं होता, तो समस्या यहां पर ज्यादा आती है। दूसरी बात, न्यूरॉन के बारे में कोशिका विभाजन क्यों नहीं होता? तो कोशिका विभाजन इसलिए नहीं होता क्योंकि इसमें सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता, इसमें सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है, और जब सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है तो कोशिका विभाजन होने का चांस ही नहीं है। इसीलिए, और ऐसा ही एक और बात ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको कुछ दिन पहले आरबीसी के बारे में बताया था, लाल रक्त कणिका के पास याद रखिएगा लाइसोसोम नहीं पाया जाता। और यह सवाल पहली बार बिहार में ही देखने को मिला था कि लाइसोसोम किस कोशिकांग में नहीं पाया जाता, आरबीसी में। इसीलिए आरबीसी के पास एक कब्रगाह बनाई गई, क्योंकि आरबीसी तो ब्लास्ट होगा नहीं, नष्ट होगा नहीं, और जब नष्ट होगा नहीं तो स्प्लीन में कैसे इसको दफनाएंगे। ध्यान दीजिएगा, आरबीसी वो सेल है जिसके पास न्यूक्लियस भी नहीं होता। तो बात यह आती है आखिरकार आरबीसी की ये मनमानी क्यों? आरबीसी आखिरकार न न्यूक्लियस रखा न ये सारे चीजें क्यों नहीं रखा, ये बात आती है। तो ध्यान दीजिएगा, आरबीसी जिसका जीवन काल 120 दिन का है, आरबीसी जिसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है, आरबीसी जिसमें आयरन पाया जाता है, आरबीसी जो संतानवे प्रतिशत ऑक्सीजन का परिवहन करता है, वो ऑक्सीजन के परिवहन के लिए ना न्यूक्लियस अपने पास रखा, ना लाइसोसोम को अपने पास रखा। ये बात याद रखिएगा, संतानवे परसेंट। दूसरी बात याद रखिएगा, दो जानवर हैं, एक का नाम है कैमल, ऊंट है, और एक ऐसा ही जानवर है ऊंट के जैसा ही लेम्मा। इनके आरबीसी में न्यूक्लियस होता है। कुछ बच्चों के दिमाग में चल रहा होगा, ये भी गुरुजी बता देते तो अच्छा होता, न्यूक्लियस इनमें होता है। तो चलें आगे चलते हैं। एक सवाल पूछा है, पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा उत्तक त्वचा के नीचे पाया जाता है और वसा को संग्रहित करता है? वसा को संग्रहित करने वाला उत्तक कौन है? तो यहां देखिएगा, चर्बी के सवाल आपके दिमाग में बन रहा था, चर्बी से सवाल पूछ लिया है मैंने, पूछा है तो देखिए क्या जवाब देंगे, सुनिएगा। अच्छा, पेशीय उत्तक तीन प्रकार के होते हैं, पता है ना। एक होते हैं रेखित, और जो रेखित होते हैं इसी को ऐच्छिक बोलते हैं, और ऐच्छिक वाले बोन के पास होते हैं। अच्छा, हृदय हृदय में होती है, और बाकी जो होती है अनैच्छिक अरेखित होती है, वो अमाशय में होती है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, सर्कुलेटरी सिस्टम में होती है। यहां पर आप कह रहे होंगे सर जी एडिपोज टिश्यू है, यही कह रहे हैं ना, एडिपोज टिश्यू है। लेकिन एक बात सुनिए ना मेरे भाई, त्वचा के बारे में अगर पूछा जाए तो क्या ये नहीं बताएंगे क्या कि त्वचा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा अंग कौन है? तो त्वचा है। लेकिन सवाल अगर पूछ लेना कि सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन है, तो एक बार जवाब दे दीजिएगा, वरना एग्जाम में छपेगा ना तो गलती हो जाएगी। सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन है? सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन है याद रखिएगा, तो सबसे बड़ा आंतरिक अंग यकृत होता है, लीवर होता है सबसे बड़ा आंतरिक अंग लीवर, याद रखिएगा। और सुनिएगा, अगर सबसे बड़ी ग्रंथि पूछता है तो धुआं उड़ा दीजिएगा, सबसे बड़ी ग्रंथि किसे कहेंगे? तो लीवर को कहेंगे। और पूछ ले कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, तो आपको जवाब देना है सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि क्या है, तो आप जवाब देंगे क्या होगा, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि थायराइड। लेकिन सबसे छोटी कहे तो पीयूष ग्रंथि को, सबसे छोटी कहेगा तो किसको लोगे? सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि क्या है? तो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि जो है ना पीयूष ग्रंथि है। सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि क्या है? पीयूष ग्रंथि है। और याद रख लेना एक और सवाल को कि जो आपके पास त्वचा होती है ना, त्वचा की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? तो सबसे बाहरी परत जो पाई जाती है एपिडर्मिस की, उसके बाद पाई जाती है डर्मिस की, और इसके बाद पाई जाती है हाइपोडर्मिस की। ध्यान देना, तो शरीर में त्वचा में सबसे बाहर की परत एपिडर्मिस है, और एपिडर्मिस की परत यह है डर्मिस की परत यह है और हाइपोडर्मिस। तो अगर पूछे कि रूट हेयर कहां पाए जाते हैं, तो रूट हेयर आपके डर्मिस में पाए जाते हैं। आपसे पसीने की ग्रंथि कहां होती है, आयल ग्लैंड कहां होती है, तो सब डर्मिस में होते हैं, सब डर्मिस में होते हैं। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। बड़ा प्यारा सा सवाल, वर्क का सवाल पूछा है, जवाब तो आप दे देंगे, धुआं उड़ा देंगे। एक द्रव्यमान m को एक क्षैतिज तल पर एक घिरनी द्वारा उसके विस्थापन के समानांतर बल द्वारा खींचा जाता है, लेकिन द्रव्यमान m को खींचने में किया गया कार्य है। जैसे देखिएगा मेरे भाई, मैं कहूं कि यहां एक घिरनी लगा है और इस घिरनी पर एक ये वस्तु रखी गई है और यहां पर हम बल इधर लगा रहे हैं। भैया मेरे, भैया मेरे लाल, मेरे दोस्त मेरे, भैया बल इधर लगा रहे हैं, विस्थापन इधर हो रहा है, और जब भी बल एक तरफ लगाओगे विस्थापन दूसरी तरफ होगा। मेरे लाल मेरे दोस्त बता दो, अगर इस वस्तु का विस्थापन इधर हो रहा है और बल इधर लगा रहे हो तो बीच का कोण 180, और मैंने आपको कहा था कि एफ एस कास 180 का मान यानी वर्क निगेटिव होगा। बल के विपरीत दिशा में अगर विस्थापन हो जाए तो कार्य ऋणात्मक होता है। बोलो जीरो वाले भैया एक बार देख लो, मेरी बात अगर सुन पा रहे हो तो सुनो ना, मैं कह रहा हूं ऋणात्मक होगा, ऋणात्मक होगा, ऋणात्मक होगा। अच्छा एक बात मेरे भाई, कहां से ऐसी गलती आपसे हो जाती है? अगर W बराबर एफ एस कास थीटा है मेरे दोस्त, एफ एस कास थीटा है, तो आप जानते हैं जब मैक्सिमम कार्य होगा ना तो F इंटू एस होगा, और इस समय कास थीटा का मान क्या होगा, वन होगा। तो इस समय कास थीटा का मान क्या होगा, वन होगा, वन होगा, वन होगा, वन होगा, याद रखना है वन होगा। लेकिन मैं ये कह रहा हूं अगर थीटा का मान 90 डिग्री हो, भैया ईर घाट बल लगा रहे हैं, बीर घाट वस्तु गई, तो भैया कार्य होगा जीरो, कार्य होगा जीरो। और लेकिन जब विपरीत दिशा में जाएगा ना तो कार्य होगा ऋणात्मक। पूछा है निम्नलिखित में से किस खनिज अयस्क के रूप में एप्सम होता है? भैया एप्सम, सेंधा नमक खाए हो तो उसी का ये फार्मूला है एप्सम। मेरे भाई यहां पर अयस्क पूछा है, ए लाल, ए लाल, ए लाल, अयस्क किसे कहते हो? अयस्क सुनिएगा ना, अयस्क के बारे में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अयस्क को कहते हैं वह खनिज जिससे धातु कम खर्च में आसानी से ज्यादा मात्रा में प्राप्त हो, आसानी से ज्यादा मात्रा में प्राप्त हो।
अच्छा, पूछा जाता है कि क्या सभी अयस्क खनिज हैं, तो आपको कहना है कि सभी अयस्क खनिज होते हैं। सभी अयस्क क्या होते हैं? तो खनिज होते हैं, परंतु सभी खनिज अयस्क नहीं होते। परंतु सभी खनिज क्या होते हैं? अयस्क नहीं होते। तो दो बातें आपको याद हो गई। पहली बात कि अयस्क वो खनिज है जिससे धातु कम खर्च में ज्यादा मात्रा में आसानी से प्राप्त हो जाए। ये पूछ चुका है बिहार में, इंपॉर्टेंट पॉइंट था, और ये भी पूछ चुका है, इसीलिए दोनों को दो किनारे लिख दिए। इसका सवाल तो आप उड़ा दिए होंगे, मैग्नीशियम मैं जानता हूं, लेकिन आप जानते हैं मैग्नेसाइट होता है, डोलोमाइट होता है। मैग्नेसाइट इसी का, डोलोमाइट है, किसेराइट है, लेकिन फेमस जो है एप्सम है। फेमस अयस्क कौन है? एप्सम है, एप्सम है, MgSO4 आप जानते हैं। हाँ, अच्छा, पोटेशियम का अयस्क कार्नेलाइट होता है, कार्नेलाइट। अच्छा, लोहा का अयस्क हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, ये सब लोहा के अयस्क हैं। अच्छा, कॉपर पायराइट आप जानते होंगे, कॉपर पायराइट है, ये कॉपर का होता है। हाँ, अच्छा, एक चांदी का अयस्क आपको बताना, इसका सही जवाब मैग्नीशियम है। एक बात मैं जानना चाह रहा था, अयस्क से खनिज निकालना, ये अयस्क है, अयस्क से खनिज निकालना है, कैसे निकालेंगे या उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे? तो सुनो ना भाई, अयस्क रखा हुआ है और इसी अयस्क से खनिजवा निकाल रहे हो। ये भाई, अयस्क से कहां निकाला तरक, धातु निकालता भाई। देखो कबो कबो दिमाग इधर का उधर। कहोगे ये गुरुजी क्या है? तो ये फलाने नहीं है, ये अयस्क हैं, और अयस्क से धातु निकालने की प्रक्रिया को धातु कर्म कहते हैं। अयस्क से धातु निकालने की प्रक्रिया को धातु कर्म कहते हैं। और धातु कर्म की प्रक्रिया में सबसे पहले आता है सांद्रण। क्या आता है? सांद्रण। सांद्रण में कौन कौन सी विधि है? कहोगे गुरुजी फेन उत्प्लवन विधि है, फेन उत्प्लवन विधि है, गुरुत्वीय पृथक्करण विधि है मेरे भाई, गुरुत्वीय पृथक्करण विधि है, चुंबकीय पृथक्करण विधि है, चुंबकीय पृथक्करण विधि है। सांद्रण के बाद आता है निस्तापन, और निस्तापन के बाद आता है भर्जन, और भर्जन के बाद आता है शोधन। याद नहीं कुछ भी, याद रखना भाई कि यह जीवन क्या है, निर्झर है, मस्ती ही इसका पानी है, सुख दुख के दोनों तीरों से चल रहा राह मनमानी है। और अंत समय आया है, अंत समय आया है, एक ऐसी कील, एक ऐसी एनर्जी, एक ऐसी एनर्जी इकट्ठा करके लगा दो कि 24 सितंबर एक इतिहास हो जाए कि आप भी कहो कि सर जी मेरा रैंक वन है, रैंक टेन है, रैंक फाइव है। यार सिलेक्शन लो तो ऐसे लो कि देखने वाले दांत तले उंगली दबा ले।
क्योंकि सिलेक्शन जैसे तैसे सिलेक्शन लेने का कोई मतलब नहीं है मेरे भाई। सिलेक्शन आपकी कहानियां बन जाए, मैं ये कह रहा हूं। सर जी इतना डीप आएगा भैया, डिफेंस एस्पिरेंट आदमी दोस्त मैं आपसे कह रहा हूं, ये वो संस्था है जो टॉपरों को पैदा करती है, और एक एग्जाम में नहीं, लगातार एग्जामों में। तो डीप की बात नहीं है, हमें सिलेक्शन की भूख है। सिलेक्शन लेने के लिए अगर दो किलोमीटर नीचे भी जाना पड़े हम जाएंगे। सिलेक्शन लेने के लिए पूरी रात जगना पड़े हम जगेंगे। सिलेक्शन लेने के लिए मेरे योद्धा जो हैं, जो मेरे सामने इस समय बैठ के पढ़ रहे हैं, मैं ये जानता हूं कि जिस दिन अगर हम यहां पूरी रात क्लास लगा दिए, वो पूरी रात उस दिन सोना छोड़ के लग जाएंगे कि अगर मेरे गुरुजी वहां पढ़ा रहे हैं तो उसका चेला कैसे सो सकता है। क्लियर है? ये लगातार दो महीने से पूरी रात ये रात वाली क्लास होती है, और कोई मजाल हो कि जो रेगुलर वाले बच्चे हैं किसी दिन वो कोई समस्या हो जाती है तो सो जाते होंगे, इस वजह से नहीं सोते हैं कि भैया की नींद लग गई, थक गए। इनको थकान नहीं आती है क्योंकि इनके आंखों में सपने हैं, और जिनके आंखों में सपने हैं उनको जगाने के लिए कोई अलार्म पैदा नहीं हुआ, उनका सपना उनको बिस्तर से जगने के लिए मजबूर कर देता है। तो जिनके सपने बड़े हैं और जो सपनों के लिए जीते हैं उनको सपने अलार्म बनकर जगाते हैं। और जो लोग भैया ए मेरे बाबू पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो पढ़ो खाक पढ़ोगे तुमसे का सिलेक्शन होगा। लेकिन जो बच्चा जानता है कि जो राजा बाबू लोग हैं जिनको एकदम भैया रसगुल्ला मलाई खा रहे हैं, उनसे सिलेक्शन होगा या सिलेक्शन उससे होगा कि जो इधर उधर संघर्ष करके लड़ के भिड़ के एक एक जीबी डेटा बचा के इधर उधर से लग के जुगाड़ करके पढ़ रहा है, उसको सिलेक्शन के लिए जीना है। तो जब आग लगी हो सीने में तभी मजा है जीने में, यह लाइन तभी कहे थे हम कि भैया यहां पे आग लगी है सीने में, सिलेक्शन जरूरत है, सिलेक्शन मजबूरी है। तो भैया पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण नहीं है। ए भैया ये विषाणु है हो, अब विषाणु का अनुवांशिक पदार्थ जाने लगा होला, विषाणु के अनुवांशिक पदार्थ ना ध्यान दिया जा मेरे भाई, एक लाइन ध्यान देना, भले आज की क्लास का सारी कुछ सब कुछ भूल जाना, लेकिन एक लाइन घर ले जाना। आज मैं कह रहा हूं अनुवांशिक पदार्थ जो होता है ना, डीएनए या आरएनए होता है। मैं कह रहा हूं बस एक शब्द को याद रखना मेरे भाई, ये या को याद रखना। ए दोस्त एक लाइन अगर देख पा रहे हो तो सुन लो, मैं ये नहीं कह रहा हूं डीएनए और आरएनए, मैं कह रहा हूं डीएनए या आरएनए, या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा, दोनों में से कोई एक होगा, दोनों में से कोई एक होगा, दोनों नहीं होगा। ध्यान देना, वायरस में या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा। याद अगर हो गया हो तो बोलो, क्लियर है कि वायरस में डीएनए या आरएनए में से कोई एक होगा, दोनों नहीं होंगे। लेकिन एक बात याद रख लेना कि जो विषाणु होते हैं ये सजीव और निर्जीव के बीच के संयोजक कड़ी हैं। सजीव और निर्जीव के मध्य क्या है, संयोजक कड़ी है मेरे दोस्त।
संयोजक कड़ी है। और यहां पर जो पूछा है कुष्ठ रोग, एमडीटी इसके इलाज का तकनीक है। आप जानते हैं माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम लेप्री नाम का जो बैक्टीरिया है ना, यही इसको ठीक, यही इस बीमारी का कारण है, यही इस बीमारी का कारण है। पोलियो जल जनित वायरस वाला रोग है भाई, जल जनित रोग है, और आप जानते हैं पोलियो विषाणु से होता है, पोलियो वायरस से होता है। टीका कौन बनाया था इसका? एक टीका बनाने वाले का नाम था जोनास साल्क। और भैया आप जानते हैं कि Amitabh Bachchan oral polio vaccine बेचते बेचते कहे दो बूंद जिंदगी की जो पिलाते थे वो एल्बर्ट साबिन बनाए थे। दो बूंद जिंदगी की, याद है ना, छाप लेना मेरे भाई।
चलिए भाई, क्या हाल चाल है सभी के? Good evening to all of you. Good evening भाई कुंदन, मनीषा, इंडियन, राम विनोद जी, किंग जी, सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं भाई सभी लोग? सब शानदार, बढ़िया, एकदम जबरदस्त चल रहा है। Good evening everyone, good evening, सब मस्त है। तो आपने देखा कि आज आपके पास जो रैंकर्स टेस्ट हम लोगों ने यहाँ पर एस एस आपके bihar police constable के लिए लॉन्च करा है, इसका पहला टेस्ट था जिसका वीडियो सोल्यूशन जो है आपने देखा कि आप साइंस का देख रहे होंगे। विशाल सर की तबीयत आज थोड़ी सी खराब है, इस वजह से आपको GK GS के सोल्यूशंस नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन जैसे ही सर सही हो रहे होंगे आपको GK GS का सोल्यूशन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले तो ये बताइए, क्या आज के टेस्ट का लेवल, आज के टेस्ट की क्वालिटी देखकर आपको वाकई में मजा आया नहीं आया? जोरदार तरीके से हाँ या ना में आपके पास कमेंट आने चाहिए। थोड़ी सी दो तीन चीजें आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप बिहार के बच्चे हैं, bihar police constable का पेपर हो रहा होगा तो बिहार के बच्चों की संख्या ज्यादा होगी। और अगर हम पिछले जितने भी पेपर्स देखेंगे bihar police constable के, बिहार के जितने भी, जैसे जो बीपीएससी करा रहा है या जो अदर आपके एजेंसीज पेपर करा रहे हैं, अदर आयोग जो भी करा रहा होगा, आप इस चीज को जरूर देखिएगा कि बिहार के पेपर्स खास करके, खास करके अच्छे लेवल के आ रहे हैं, इसीलिए इसको हल्के में लेकर मत जाइएगा। हम आपको 21 पढ़ा रहे हैं, मान लीजिए पेपर अगर आपका 20 आएगा तो हम आपको 21 पढ़ा रहे हैं। इससे फायदा क्या होगा ना कि पेपर भले आपके पास अगर इजी आ जाएगा तब तो आप 21 के हिसाब से कर ले जाएंगे, लेकिन कठिन आ जाएगा तो आपके लिए मुश्किल आ जाएगी। इसलिए हम आपको 19 ना पढ़ा के आपको 21 पढ़ा रहे हैं, आपको 21 के लिए तैयार कर रहे हैं। तो अगर पेपर 20 लेवल का आएगा तो आप 21 लेवल तक पढ़ेंगे और बढ़िया कर पाएंगे। आपने देखा कि जो क्वेश्चन नंबर यहां पर आपके टेस्ट सीरीज में है वही क्वेश्चन नंबर के हिसाब से आपके पास यहां पर सारी चीजें चल रही हैं। कल हम इसको 2:45 में एनालिसिस करेंगे। टेस्ट कितने बच्चों ने दिया, जरा एक बार कमेंट करो भाई, आप में से कितने बच्चों ने ऐसा जो है वो bihar police constable का रैंकर्स वाला टेस्ट जो है वो दे दिया है। एक बार जरा कमेंट करिए हाँ या ना दिया है। अब ये टेस्ट कहां मिलेगा इस चीज को थोड़ा सा समझ लीजिएगा कि आप इस टेस्ट को कैसे दे पाएंगे। सबसे पहले आप ऐप पर हैं ही, MD Classes के ऑफिशियल ऐप पर रजिस्ट्रेशन करिएगा और यहां पर आपके पास एक सेक्शन मिलेगा पेड टेस्ट सीरीज के नाम से।
इसी वाले सेक्शन में आपको जाना और BIHAR POLICE CONSTABLE, अभी हमने पहला पेड टेस्ट सीरीज लॉन्च करा जो BIHAR POLICE CONSTABLE का। आप जाइए उस टेस्ट सीरीज को दीजिए, भले आपने यहां पर सोल्यूशन देख लिया पहला वाला, कोई दिक्कत की बात नहीं है, दीजिएगा। हर दिन हम लगातार सुबह छह बजे टेस्ट खोल देते हैं, आप उसमें देखेंगे तो डेट भी पड़ी हुई है और सुबह जब आप उसमें जाएंगे तो आपको खुला दिख जाएगा, वहां पर टेस्ट आराम से दे सकते हैं। फ्री क्यों नहीं करा करा, ये बहुत सारे बच्चों की क्वेरी है। जैसे कि हमारे पास महाकाल जी हैं, साजिदा जी हैं, अशोक जी हैं, कह रहे हैं सर टेस्ट फ्री नहीं क्यों हुआ। देखिए फ्री हम कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फ्री में आपको ऑलरेडी बिहार पुलिस वाले बच्चों को इतनी सारे मैटर दिए जा चुके हैं ना, और अगर कोई टीम मेहनत कर रही है और इतनी ईमानदारी तरीके से आपके पास सभी अध्यापक और बढ़िया लेवल तैयार कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ वैल्यू उसकी रखनी पड़ेगी ताकि आप भी उसको सीरियस होकर सॉल्व कर पाइए, आप उसको सीरियसली लीजिए और बढ़िया रिजल्ट लेकर आइए। फ्री के लिए आपके पास इसी वाले ऐप में फ्री वीकली टेस्ट में हर संडे को, सैटरडे को फ्री वीकली टेस्ट हो रहा है। बिहार के स्पेशल भी हम मिनी मॉक टेस्ट करा रहे हैं, लेकिन पेड की वैल्यू आपको पता है और MD Classes के रैंकर टेस्ट की वैल्यू भी आपको पता है कि यहां से ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होंगे जो आपके सीधे सीधे एग्जाम में फंसेंगे। ये पहला टेस्ट सीरीज था। स्टार्ट के तीन टेस्ट सीरीज आपको लाइव सॉल्व करा जाएंगे, बाकी आपको उसी के अंदर विद सोल्यूशन के साथ देखने को मिल जाएंगे। वीडियो सोल्यूशन बाकी का नहीं मिलेगा क्योंकि आपको पता है कि वीडियो सोल्यूशन बहुत ज्यादा प्रोवाइड कर पाना भी पॉसिबल नहीं है। आपको भी अपनी मेहनत करनी होगी कि भाई कहाँ कमियां कहाँ नहीं रह गई। बाकी सब लोग आपकी लगातार सहायता कर ही रहे हैं कि ये टेस्ट सीरीज में ये है, डेली के कुछ अच्छे जो क्वेश्चन होंगे आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो सबको पता है एग्जाम डेट कब है BIHAR POLICE CONSTABLE की। पंकज, रॉयल जी, ब्लैक, अजय कुमार जी, सभी को ये बच्चों को ये बात पता है कि BIHAR POLICE CONSTABLE की एग्जाम डेट कब है, एक बार कमेंट बता दीजिए। दूसरी चीज ये है कि 10 सितंबर को लखनऊ में हम लोग मीटअप कर रहे होंगे। अगर आप लखनऊ या आसपास के होंगे, हम आपके लिए एक फॉर्म दे देंगे, आप उस फॉर्म को भर दीजिएगा। आप अगर आ सकते होंगे तो आइएगा। आपके लिए आपको पता होगा मीटअप में जो बच्चा सिलेक्टेड है उन बच्चों को हम लोग सम्मानित कर रहे होंगे और ये दिल से चाहते हैं कि जब हम अगला मीटअप कर रहे हो इसी तरीके से सम्मान समारोह के लिए, तो आप उसमें जरूर आइए और आपको भी हम सम्मानित करने का हमें अवसर मिले। आप इसके लिए मेहनत करेंगे और ये बड़ा आसान है, बस आपको डेली पढ़ाई करनी है, रेगुलर पढ़ाई करनी है और जो एग्जाम पैटर्न उसके हिसाब से पढ़ाई करनी है, तो आप बेहतर तरीके से हो सकते हो और आप बहुत अच्छा कर रहे होंगे तो आपके भी सम्मान आएंगे और MD Classes के टी शर्ट हो गया या बाकी जो भी गिफ्ट होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे। जो भी बच्चा लखनऊ आसपास यानी कि बाराबंकी हो गया, सीतापुर हो गया या लखनऊ में जितने भी आसपास जगहों से जहां पर भी आप आ सकते होंगे, सुबह 10 बजे से हम कार्यक्रम शुरू कर रहे होंगे, 2-3 बजे तक का सारे कार्यक्रम हो जाएंगे। तो जो सिलेक्टेड बच्चे वहां पे हो रहेंगे वो भी आएंगे और आप सभी भी आ सकते हैं। उससे क्या होगा कि आपको मोटिवेशन मिलेगा कि वाकई में कैसे कैसे हमें क्या क्या चीजें करनी होती हैं। सिलेक्टेड बच्चों को देख के आपको मजा भी आ रहा होगा। कल एक बेहतरीन गिव अवे है रात में 8 बजे, वो सभी बच्चे जो है आइएगा बेहतरीन गिव अवे में। टीचर्स की तरफ से एक शानदार गिव अवे होगा, बड़ा मजा आएगा आपको उसमें। बाकी ये टेस्ट सीरीज है, आज जाके ले लीजिए क्योंकि इसमें आपको कुल मिला के शानदार टेस्ट सीरीज कराए जाने वाले होंगे और बेहतर आपका रिजल्ट आने के लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, thank you so much guys.
तो भैया एक बार सत्यम सर के लिए जबरदस्त क्लैपिंग कर दीजिए, जो लगातार आपको इतने दिनों से फ्री टेस्ट सीरीज के रूप में इसी MD Classes के एप्लीकेशन पर आपको चीजें देते रहे, और अब ये लेकर आए हैं पेड टेस्ट सीरीज। तो आप बिल्कुल ऐसा नहीं है कि इसके वजह से फ्री टेस्ट आपको नहीं मिलेगा, फ्री टेस्ट हर सैटरडे को मिलता है, वो मिलता रहेगा। और ये वाला तो एक दो टेस्ट आपको फ्री में है, जाके दे लो यार। पूछा है यदि कोई वस्तु विश्राम की स्थिति में है तो स्थिति समय ग्राफ का ढलान क्या होता है? ए मेरे भाई, स्थिति समय ग्राफ हो, स्थिति समय ग्राफ क्या देता है? तो स्थिति समय ग्राफ ना क्या देता है? स्थिति समय ग्राफ जो है वेग देता है। स्थिति समय ग्राफ क्या देता है? कहोगे गुरुजी वेग देता है, लेकिन अगर हम पूछ दें वेग समय ग्राफ क्या देता है, थोड़ा कमेंट सेक्शन में एक बाघ के तरह दहाड़ देना कि वेग समय ग्राफ क्या देता है। मैं देखना चाहता हूं केवल सही आंसर को। वेग समय ग्राफ क्या देता है? क्या देता है वेग समय ग्राफ? वेग समय ग्राफ क्या देता है? त्वरण देता है। वेग समय ग्राफ त्वरण देता है। कह रहा है कि यदि कोई वस्तु विश्राम की स्थिति में हो, अरे भैया जब वस्तु चलेगा ही नहीं, जब चलेगा ही नहीं, घर से निकलते ही नहीं हो तो मंजिल मिल जाएगी। घर पे कुर्सी पे बैठ के देख रहे हो मुझे पुलिस बनना है, अरे गधा मेहनत नहीं करोगे तो थोड़े बनोगे। यहां पर समय है मेरे भाई, और यहां पर क्या है, यहां पर स्थिति है। तो देखो ना, समय के साथ अगर स्थिति समान हो, विश्रामावस्था की स्थिति में हो, तो ढलान तो जीरो होगा ना हो। ढलान क्या होगा? जीरो होगा। ढलान क्या होगा? जीरो होगा। बोलो क्लियर है कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? है ना? चलिए बहुत बढ़िया, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। पूछा हुआ है निम्नलिखित में से किस नियम या सिद्धांत को अवोगाद्रो के नियम के रूप में जाना जाता है? ए भाई, अवोगाद्रो के नियम के रूप में जाना जाता है। एक ही तापमान और दाब पर सभी गैसों के बराबर मात्रा में अणुओं की संख्या समान होती है। गैसों के दाब और आयतन के बीच में संबंध, व्यक्ति के व्यक्ति में संचारित होने वाली जीवित एजेंडों के कारण होने वाली संक्रामक बीमारियां, परमाणु में कोई भी दो इलेक्ट्रॉन एक ही ऊर्जा पर नहीं रख सकते। क्या होगा सही आंसर? अगर जवाब देना था तो जवाब दे दिए होते रजनी के तरह, जवाब दे देते श्रेया तिवारी के तरह, सरतू के तरह, बिल्कुल जूली के तरह। एक ये सही जवाब ही एक ऑप्शन में था। और मैंने आपको जबरदस्त ट्रिक पढ़ाया था हो, हमने कहा था थोड़ा बात कर लेना मुझसे, ये ट्रिक है, बात एक ट्रिक है, याद है ना, बात एक ट्रिक है, चांद भी एक ट्रिक है। ए भाई, चांद के पार चलो तो चांद भी एक ट्रिक है। सुनो, इतना छोटा ट्रिक, इतना छोटा ट्रिक देख लो। बात का मतलब होता है बायल का नियम, कल अगर ये दूसरे चैनल पर वायरल होना तो आपको याद रखना है कि सबसे पहले ये ट्रिक देने वाले कौन थे और किस चैनल पर था, क्योंकि यहाँ की चीजें बहुत सारे लोग कॉपी कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर ताप क्या है, नियत है, और नियत ताप पर कौन नियम दिया था, बायल का नियम दिया था। नियत ताप पर बायल ने नियम दिया था, और इन्होंने क्या कहा था कि आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती। सुनो, चांद के नियम किसने दिया, चार्ल्स ने दिया। तो चार्ल्स ने क्या कहा कि दाब नियत है। अब भैया जब दाब नियत होगा तो आयतन ताप के समानुपाती होता है। और सुनो मेरे भाई, अवोगाद्रो ने क्या कहा, अवोगाद्रो भाई ने कहा था, अवोगाद्रो का नियम, अवोगाद्रो का नियम क्या है देखिएगा। अवोगाद्रो ने कहा था कि जब दाब और आयतन, जब दाब और ताप, अरे भाई कहां जाते रहो, बात ना मन बकाज, मान जा भाई, दाब और ताप, भोजपुरी समझ में आओला ना हो तनी के, दाब और ताप जब नियत हो ना, दाब और ताप जब नियत हो तो आयतन मोलों की संख्या का समानुपाती होता है। ये तीसरा इक्वेशन, ये दूसरा इक्वेशन, ये पहला इक्वेशन, इसी पर घुमा घुमा के सवाल देता है। V is directly proportional to N into T upon P, यानी PV बराबर NRT, आदर्श गैस समीकरण, ideal gas equation, ideal gas equation, आदर्श गैस समीकरण है, आदर्श गैस समीकरण है, आदर्श गैस समीकरण है। क्या ठीक से नहीं चल रहा है भैया? दूसरे गांव में तो नहीं गए हो है, क्लास <laughs> क्लास देख, अपने गांव में रहोगे तो दिखेगा बिल्कुल। अरे कैसे कैसे ला, हाँ ये लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसने पौधे के प्रसार के लिए उत्तक संवर्धन विधि की शुरुआत की? अरे भैया नॉर्मन बोरलाग, एक ऐसा इंसान जो भारतीयों को भूखे मरने से बचाया, भूखमरी की कंडीशन थी, आप जानते थे हरित क्रांति के जनक, और गेहूं की अलग अलग वैरायटी इन्होंने बनाई थी, हरित क्रांति के जनक हैं। और आप जानते हैं मैक्सिको शहर में मैक्सिको यूनिवर्सिटी के, मैक्सिको यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, पढ़ाते थे, बिल्कुल वहीं के प्रोफेसर थे। दूसरी बात, आप जानते हैं एम एस स्वामीनाथन का नाम, किसका नाम जानते हैं? एम एस स्वामीनाथन का नाम जानते हैं। और एम एस स्वामीनाथन जो है भारतीय हरित क्रांति के जनक है, भारतीय हरित क्रांति के जनक है।
भारतीय हरित क्रांति के जनक कौन है? एम एस स्वामीनाथन। आप कहोगे गुरुजी वो छोड़िए, ये बताइए कौन उत्तक संवर्धन की विधि, तो उत्तक संवर्धन की विधि जो है हैम्बरलैंड है। इन्होंने एक कोशिका को निकाला प्लांट से, कहा ए भैया थोड़ा कोशिका दे दो, प्लांट से काट के निकाल लिया, और बहुत सारा केला, बहुत सारा पपीता, बहुत सारे गेंदा का फूल, उत्तक संवर्धन, नर्सरी देखे होंगे ना, छोटे छोटे पौधे बना देते हैं, वो उत्तक संवर्धन अलैंगिक, अलैंगिक आप जानते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड है, ठीक ना। तो भैया ये पूरा पहले पेपर का ये सॉल्यूशन था। एक मिनट, इसमें बेटा कुछ और भी क्वेश्चन है, रुक जाइएगा, मुझे लगा कि समाप्त हो गया है, ठीक ना, सॉरी, इसमें कुछ और भी क्वेश्चन है, कहीं जाना नहीं है मेरे भाई। पूछा है आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त और, हाँ आवर्त और किसमें प्रत्येक दो उपधातु होते हैं, तो किस आवर्त में प्रत्ये-, हाँ, किस किस आवर्त में प्रत्येक में दो उपधातु होते हैं बताइए। चौथा और पांचवा, तीसरा और चौथा, पांचवा और छठवां, छठवां और सातवां, किसमें चुनेंगे भैया? आदर्श आशिक जो हैं आप, लग रहा है पहली बार इस चैनल पे आए हैं। साइंस की क्लास डेली चलती है और अभी भी आप इस धुन में हैं, तो बिल्कुल अभी माफ कीजिएगा, डेली आइए, आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। बताइए सवाल का सही जवाब क्या होगा, क्या किसको चुनेंगे? देखिए आप जानते हैं कि एक होता है चौदहवां ग्रुप, कौन सी जिंदगी सुनेगी पब्लिक, या हम कहते हैं काशी गए शिव पार्वती। ये देखो पंद्रहवां, न पूछ ऐसे सब बेदर्द, आय हाय देखो दर्द कितना है। पूछा गया है कि नाना पाटेकर ऐश्वर्या सब बीमार, ऐश्वर्या सब बीमार, दो उपधातु यहां पर, दो उपधातु यहां पर, चौथा पांचवा ऑप्शन बोलो क्लियर है। उपधातु किसे कहते हैं? जिसमें धातु का गुण और अधातु का गुण दोनों का गुण हो, उसी को उपधातु कहते हैं। पूछा है अक्षीय कंकाल में कितनी हड्डियां होती हैं? भैया 206 हड्डियां हैं, 206 हड्डियां। ये 500 लाइक लग नहीं रहा है, 499 पे आप रुके हुए हैं, 500वां लाइक कौन करेगा? थोड़ा एक बार देखिएगा। पूछा है अक्षीय कंकाल में कितनी हड्डियां होती हैं? आप जानते हैं कि अक्षीय कंकाल में 80 हड्डियां, और आप जानते हैं परिधीय कंकाल जो होते हैं, जो आपके वो उसमें हम उपांगीय कंकाल जो कहते हैं, उपांगीय कंकाल में कितनी हड्डियां होती हैं, तो उपांगीय कंकाल में 120 हड्डियां होती हैं, जिसमें हाथ में 60, पैर में 60, 60 हाथ में 60 पैर में 80 हड्डियां हैं। और अगर हम इस 80 हड्डियों में कहें कि भैया पसली कितनी, कहोगे भैया पसली तोड़ेंगे तो 24 टूटेगा। भैया खोपड़ी में कितना, तो आप जानते हैं कि खोपड़ी में 29 हड्डियां होती हैं, जिसमें चेहरे में 14 हड्डियां, कान में 6 हड्डियां, और आप जानते हैं स्कल जो होता है, ऊपर की जो खोपड़ी होती है, क्रेनियम जो होता है, उसमें 8 हड्डी होती है, 8, और एक हड्डी हवाइड की होती है। हम कहें रीढ़ की हड्डी में कितनी, तो रीढ़ की हड्डी बता दो एक बार, तो रीढ़ की हड्डी में 26। कहोगे बचपन में सर जी 33 होता था, हम कहें ठीक है भैया ले लो। तो भैया एक हड्डी होती है जिसको स्टर्नम बोन, स्टर्नम कहते हैं, इसी को हम चेस्ट बोन कहते हैं, इसी को हम ब्रेस्ट बोन कहते हैं, ठीक ना, स्टर्नम को। अच्छा ब्यूटी बोन किसको कहते हैं, तो क्लेविकल को कहते हैं। एक हड्डी, दो हड्डी होती है क्लेविकल, इसको हम ब्यूटी बोन कहते हैं, इसी को हम कॉलर बोन कहते हैं, कॉलर बोन। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल पूछा है, सवाल देखिएगा, बड़ी प्यारा सा सवाल। निम्नलिखित में से किस पादप के जगत में पौधों को शैवाल के रूप में जाना जाता है? ए भैया, ए भैया सुनो हो, पादप जगत को पांच भागों में बांटा गया। पादप जगत को पहला जो था थैलोफाइटा, थैलोफाइटा। दूसरा जो बांटा गया था ना, उसको कहा गया था ब्रायोफाइटा। तीसरे को कहा गया था टेरिडोफाइटा। चौथे को कहा गया था, केवल नाम याद रख लोगे ना तो काम हो जाएगा, एंजिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म। और पांचवे को कहा गया था एंजियोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। सुनो ना, अब इसको आवृत बीजी कहते हैं, यानी इसका बीज ढका होता है, आवृत बीजी, बीज ढका होगा, फूल होंगे, चमन में फूल खिलेंगे। जिम्नोस्पर्म नेकेड सीड, बीज जो होगा उस पर कोई कवरिंग नहीं होगी। यही सवाल पूछेगा कि कौन सा ऐसा ग्रुप है जिसमें नेकेड सीड है। टेरिडोफाइटा पहली बार प्रथम संवहनी पादप, पहला ऐसा पादप है जिसमें आपका जाइलम और फ्लोएम पाया गया। थैलोफाइटा जिसमें शैवाल थे, थैलोफाइटा न जड़ पाया गया, न तना पाई गई, न पत्ती पाया गया। ब्रायोफाइटा इसको उभयचर बोलते हैं। पूछा है कि किस पौधे को शैवाल के रूप में जाना गया, थैलोफाइटा को, और शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है, एल्गी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो हम कहते हैं एल्गी का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है। अच्छा एल्गोलॉजी देगा तो पकड़ लोगे ना, एल्गोलॉजी देगा तो, लेकिन कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? कोई है सुरबीर जो बता दे कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी। माइकोलॉजी। कवक मतलब फंजाई, एफएम याद कर लेना, FM AP, algae phycology, fungus mycology, fungus mycology, algae phycology, clear, दोनों को याद कर लेना। पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा रिडॉक्स अभिक्रिया है? रिडॉक्स का मतलब जहां अपचयन भी हो ऑक्सीकरण भी हो का एक उदाहरण है। लोहा के अयस्क से लोहा का निकालना, H2O का वाष्पीकरण, चुनो इसमें से किसको चुनोगे? अच्छा हाँ, H2SO4 plus NaOH से Na2SO4 H2O बना है, क्या इसमें से पहली अभिक्रिया को चुनोगे? बताओ। देखो H2SO4 इसमें जो सही जवाब है ना ये तीसरा है। जैसे लोहे का एक अयस्क है और इसको कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करा दिए, तो यहां पर हमको आयरन मिला और साथ में तीन कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त हो गया। तो यहां पर देखो आयरन का ऑक्सीकरण संख्या जीरो है और यहां पर आपको ऑक्सीकरण संख्या जो मिला वो प्लस थ्री के संदर्भ में मिला, ठीक है। तो यहां पर अपचयन की घटना देखने को मिली, अपचयन, लेकिन अपचयन की घटना देखने को मिली। और यहां पर क्या देखने को मिला? ऑक्सीकरण की संख्या। तो एक जगह ऑक्सीकरण हुआ और एक जगह क्या हुआ? अपचयन। जल का वाष्पीकरण, पानी उड़ गया, भाप बन गया, अभिक्रिया ही नहीं हुई, भौतिक प्रक्रिया है, ये विस्थापन अभिक्रिया है। पूछा है मल पदार्थ द्वारा रोगाणुओं के प्रसार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन एफ आरेख में नहीं आता है? एफ डायग्राम में तरल पदार्थ, फिंगर्स, मक्खियां, कवक। तो आप जानते हैं जो उंगलियां होती हैं, फिंगर्स होते हैं। देखिए मल द्वारा रोगाणुओं के प्रसार के संबंध में जो भी एफ आरेख में नहीं आते वो फिंगर्स नहीं आते हैं, बाकी आते हैं, बाकी को लिया जाता है। पूछा निम्नलिखित में से किस जगत में केवल एक कोशिकीय जीव रहते हैं? इसमें से कौन ऐसा है जिसमें एक कोशिकीय जीव होते हैं? और ये पक्का आधा बच्चा इसमें गलत बताएगा, इसका जवाब आधे बच्चे जो हैं गलत बताने वाले हैं। क्या होगा? निम्नलिखित में से किस जगत में केवल एक कोशिकीय जीव रहते हैं? जवाब दे दो। एक कोशिकीय जीव रहते हैं, कौन सा इसका सही जवाब होगा? बी की सी? देखो मोनेरा में कहोगे तो एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक, मोनेरा में क्या होगा? एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक।
अच्छा, अगर हम कहें प्रोटिस्टा में क्या होगा, तो एक कोशिकीय यूकैरियोटिक, आपसे पूछा है एक कोशिकीय, दोनों हो जाएगा क्या यार, बोलो दोनों होगा क्या? एक कोशिकीय यूकैरियोटिक, यानी सही आंसर क्या है? तो सही आंसर इसका है सी ऑप्शन। तो भैया बिल्कुल इसका सही जवाब दे दीजिएगा सी ऑप्शन। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं किसी को, ठीक है। जिसने सी चुना है सही चुना है। निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? 114 तत्वों में से 22 अधातुएं हैं और अन्य अयस्क हैं। प्रत्येक अयस्क एक खनिज है, परंतु खनिज एक अयस्क नहीं है। आज का लाइन याद हो तो इस सवाल का जवाब आप ही को छापना है। क्या होगा इसका जवाब हो, सोच लो, देख लो, कैसे चुनोगे। क्या 114 तत्व है, क्या गलत स्टेटमेंट है ना? यानी ए और बी दोनों सत्य है, बकवास, ए और बी दोनों असत्य हैं। तो देख लो ए सत्य है, ये भी बकवास, बी और डी में से एक को चुनोगे तो आप बताओ ना, पहला असत्य है तो केवल सही क्या होगा? डी होगा। क्या होगा? केवल डी होगा। तो चलो मेरे भाई, पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा की इकाई नहीं है? ऊर्जा की इकाई नहीं है। तो ऊर्जा की इकाई के बारे में हमने आपको पूरी तरह से एक दिन चर्चा की थी कि भैया न्यूटन मीटर होता है, ऊर्जा की इकाई kilogram metre square upon second square होता है, ऊर्जा की इकाई जूल होता है, ऊर्जा की इकाई किलोवाट घंटा होता है, जिसका मतलब तीन दशमलव छह गुणे दस की घात छह जूल होता है। ऊर्जा की इकाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, जिसमें एक दशमलव छह गुणे दस की घात उन्नीस जूल होता है। और ऊर्जा की इकाई जो होता है ना, आप जानते हैं, इन सभी के अलावा अर्ग भी होता है, जिसका मतलब दस की घात माइनस सात जूल होता है। तो इसमें से ऊर्जा की इकाई छठवें के बाद सातवां कैलोरी भी होता है, कैलोरी भी होता है। ऊर्जा की इकाई, हाँ, वाट पर सेकेंड, वाट पर सेकेंड, इसको देखो, वाट का मतलब होता है जूल पर सेकेंड, और वाट पर सेकेंड का मतलब एक और सेकेंड ले ले, गलत हो जाएगा, यही नहीं है, ये भी है वाट पर सेकेंड, वाट सेकेंड होगा, वाट पर सेकेंड नहीं होगा। तो सी ऑप्शन गलत है। बड़ी प्यारा सा सवाल बना है, सोचने पे मजबूर, हाँ बिल्कुल मजबूर कर देगा, इसका यही गलत है। चलिए, धारा द्वारा उत्पन्न ताप प्रभाव किसके कारण होता है? Collision of electron, speed of electron, इलेक्ट्रॉनों में प्रतिरोध या ऊर्जा की हानि। धारा द्वारा उत्पन्न ताप प्रभाव, जूल का नियम है, आप जानते होंगे। जूल का नियम जो होता है, जूल का नियम H बराबर I square into R T से निकालते हैं। ये H बराबर आई स्क्वायर आर टी से। अगर प्रतिरोध नहीं होगा तो जब भी प्रतिरोध नहीं होगा, इलेक्ट्रॉनों में प्रतिरोध नहीं होगा तो ऊर्जा पैदा नहीं होगी, वहां पर ताप पैदा नहीं होगा, वहां पर क्या पैदा नहीं होगा। तो भैया 600 से ऊपर लाइक एक बार पहुंचा दो पूरी एनर्जी के साथ, बिल्कुल। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। पूछा है जल को शुद्ध करने के लिए आमतौर पर उपयुक्त की जाने वाली विधि कौन सी है? शीत निद्रा। हाइबरनेशन में मेढक जाला हो, मेढक आप जानते हैं, सांप उप जाते हैं हाइबरनेशन में, सोने चले जाते हैं, पोलर बियर चले जाते हैं। हाँ, उत्खनन, क्लोरीन, हाँ क्लोरीनेशन, डिनाइट्रिफिकेशन। कौन ऐसा है जो जल को शुद्ध करता है? सी। अच्छा, कठोर जल को अगर हम कहें कि अ, हाँ, स्थायी कठोर जल को मृदु कौन करेगा? स्थायी कठोर जल को मृदु करने वाला क्या आपको पता है? स्थायी कठोर जल को मृदु कौन करता है, क्या आपको पता है कौन सी विधि है? तो परम्यूटेड विधि है, दूसरा जियोलाइट विधि है, दोनों एक ही है। आयन एक्सचेंज है, आयन एक्सचेंज है। अच्छा, अस्थाई कठोर जल है तो उबाल दो, काम हो जाएगा। पूछा निम्नलिखित में से कौन नाभिक और राइबोसोम दोनों में उपस्थित हो सकता है? नाभिक में होगा और राइबोसोम में भी उपस्थित होगा। अच्छा, अगर कहता डीएनए वाला सवाल एक आता है तो डीएनए वाले के लिए माइटोकॉन्ड्रिया दे देता ना, नाभिक में भी है और माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए मार दिया जाता है। लेकिन क्वेश्चन तो फंसा दिया मेरे भाई, कह दिया कि नाभिक में भी है और राइबोसोम में भी है, तो डीएनए आंसर नहीं होगा। अब डीएनए नहीं होने वाला है, हाँ इसका आंसर क्या होने वाला है देख लो। डीएनए नहीं होगा तो इसका आंसर होने वाला है एमआरएनए। क्या होने वाला है? एमआरएनए। अरे ना भाई, एमआरएनए। पूछा है प्रकृति में पानी का सबसे शुद्ध रूप कौन सा है? सबसे सबसे शुद्ध रूप पानी का कौन सा है बताइए? सबसे शुद्ध रूप पानी का, नदी का पानी, समुद्र का पानी, भूजल का पानी, वर्षा का पानी। तो कहेंगे गुरुजी पहला वर्षा नहीं, लेकिन दो चार बारिश हो जाए ना तो वो पानी शुद्ध है, क्योंकि वाष्पीकरण की प्रक्रिया द्वारा आया है। और ये सौवां क्वेश्चन है, विद्युत परिपथ में प्रयुक्त तार किस सिद्धांत पर आधारित है बताइए? तार जो है किस सिद्धांत पर आधारित है? विद्युत परिपथ में प्रयुक्त तार जो है किस सिद्धांत पर आधारित है? क्या सही जवाब देंगे? देखिए विद्युत चुंबकीय प्रेरण देगा ना तो हमेशा विद्युत जनरेटर की बात हम करते हैं।
तार की तन्यता धातु का गुण है, चुंबकीय प्रभाव ये धारावाही तार का गुण है। सही जवाब यहां पर डी होगा, तापीय प्रभाव। डी आंसर जिसने दिया है सही है। सी आंसर वाले भी बिल्कुल कोशिश तो किए हैं, लेकिन क्या कहा जाए। तो चलिए दोबारा मुलाकात होगी, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, बाकी चीजें हैं। अभिषेक सर MD Classes के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। MD Classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन इंस्टॉल रखना इसलिए जरूरी है कि फ्री टेस्ट सीरीज भी आपको मिलता है, पेड वाला तो मिलता ही है। MD Classes का official application Google Play Store से रखिएगा, साथ में याद रखिएगा नाम नंबर से रजिस्टर कीजिएगा। पेड कोर्स, फ्री कोर्स भी आपको यहाँ पर उपलब्ध है। MD Classes आपके लिए हर चीज दिया हुआ है, फ्री कोर्स भी है, फ्री टेस्ट सीरीज भी है, पेड टेस्ट सीरीज में एक सौ उनचास रुपए में ये मिलने वाला है। बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलेगी। एप्लीकेशन आपको अपने पास जरूर रखिएगा। अभिषेक सर MD Classes का टेलीग्राम चैनल इंस्टॉल करिए। हाँ, यहाँ पे आपको बिल्कुल जानकारियां मिलती रहेंगी। चलिए आज की क्लास के लिए, आज भैया हम भी थोड़े बीमार थे, हम भी सही हुए हैं, तो विशाल सर बीमार पड़ गए, क्या कहा जाए। चलिए फिर दोबारा मिलते हैं हम लोग कल। जय हिंद सभी को, थैंक यू सो मच। आपका दिन शुभ हो, आप बेहतर रहें, जबरदस्त रहें, जिंदाबाद रहें। कल मुलाकात होती है, कोई बात होगी तो जरूर बताइएगा। जिन लोगों ने लाइक नहीं ठोका है, 600 के पार लाइक, और क्लास खत्म हो जाए तो कमेंट की बौछार होनी चाहिए। मैं एक एक कमेंट पढ़ता हूँ, देखता हूँ कि कौन क्या लिखा है। जय हिंद मेरे राजा।